तो आज की हमारी इस online class में हम बात करने जा रहे हैं VVA Micro Programming VVA Micro Programming की हमारी code concept की पहली class है और हमने पहली class में आपके साथ बताया था कि हम VVA यूज़ करने से पहले हमें developer tab होना चाहिए file को save कर लीजिए .exalis M में micro security को enable कर लीजिए सब चीज़ आपने कर लिया अब हम visual basic पे जाते हैं और बिजाने के बाद यहां एक module insert करते हैं पुकि हम जो भी coding करेंगे module में करेंगे ऐसा क्यों कर रहे हैं इसके बारे में discuss कर चुके हैं और एक macro जो भी बनाना है सब यहां पे किसी भी नाम का macro बना सकते हैं तो इसके बार हम यह चीज़े मैं आपके साथ discuss करेंगे इसमें हम बात करते हैं कि अब्जेक्ट होते हैं सबसे पहला अप्लीकेशन अप्लीकेशन दूसरा पार वोक्स तीसरा सेट्स और चौथा रेंट जैसे English language हम यूज करते हैं तो English language में क्या होता है कि आपका कोई भी वर्ड नावन या परनावन से शुरू होता है नावन या परनावन से शुरू होता है उसी तरीके से यहां भी आपका चार में अब्जेक्ट से शुरू होता है चार में अब्जेक्ट से शुरू होता है अब इन चार में से क्या होगा सबसे पहला अप्लिकेशन तो जैसे कि जो आप जिस चीज के लिए लिखना चाहते हैं अगर वो आपका किसी अप्लिकेशन को प्राब्लम क्रियर कर रहा है तो अप्लिकेशन के कोड लगेंगे अगर किसी पर्टिकुलर फाइल का है तो पर्टिकुलर फाइल पे लगेंगे किसी पर्टिकुलर शीट का है तो पर्टिकुलर शीट पे लगेंगे ठीक है कुछ एक्जाम्बल से समझते हैं तो हम सबसे पहले अभी फिलहाल अप्लिकेशन को छोड़ते हैं और हम लेके चलते हैं तो जैसे यहां पर देखें अप्लिकेशन वर्कुक शीट और इस तर वर्कुक अगर माल लिए एक नई फाइल खुलनी हो यहां लिखेंगे वर्कुक्स डॉट अब इसको ऐसा रण नहीं करेंगे रण करने के लिए एक अलग मैकरो होना चाहिए क्योंकि यह फालतुए कोड है ने फालतुए कोड आपके प्रॉब्लम करेंगे कि सब्जेक्ट और स्लाइश वर्न करके हमने ब्राइक लोज किया और मैं यहां लिखूंगा वार्कुक्स बुक्स होगा सौरी डॉट अब्सक्राइब क्या होगा आप इसको रण करेंगे यहां माइक रोज में जाके और वन को क्या करेंगा एक नई फाइल खूल दें क्या शार कोले दिया नई फाइल खूल दिया ऐसे नई फाइल खूल दें अब इसमें पूस्टन आता है कि जो फाइल खुली है उसको सेव कैसे करें तो फाइल सेव करने का होता है क्यों वर्क और यहां पर लोग 2.xls.save एज और कहां करना है तो इड्राइड के अंदर 2022-123.xls यह फाइल हो जाए पर प्रॉब्लम यह है लेकि किसी भी कोड को लिखने का तरीका आपके सामने दिख रहा है किसी कोड को लिखने का तरीका क्या है कि आप पहले यहां पर यहां पर यहां पर वर्क बॉक्स फाइल के यहां पर dot saveHges क्याना है उतका location ऊब यह होगया वह अब्जेक्ट यह होगया उबजेक्ट का 앞 सब्जेक्द ह diu करेंगे क्योंति हम एकसा यह दोनों को रन करेंगे तो एक गरवर होगी क्योंकि फाइल ने हमारा हमेशा रहेगा इसकी गारेंटी नहीं है इसलिए लेकिन जो फाइल खुलती है वही एक्टिवेट होती है यहां हम लिखेंगे एक्टिव वार पूक डॉट बाकी सब कुछ सेम होगा सेब एस और अपना पाथ ठीक है सर्ड बाकी पाथ ओके कि समझ गया है लेकिन यहां पर एक और सिट्वेशन आती है कि मुझे पता है कि मुझे फाइल को सेव एज ही करना है ठीक है ओके तो हम क्या करेंगे डारेक नहीं पर लिख देंगे सेव एज और यहां फ़र फाइल करेंगे वह सेव एज करते हुए फाइल को डाउनलोड करेंगे एक है खिए अब हमने फाइल को नई फाइल करना सीख लिया उसको सेवैंच करना सीख लिया अब बात करते हैं कि कोई particular फाइल है उसको open कैसे करेंगे यहां लिखेंगे workbooks.open और जहां से फाइल open करनी है उसका हम यहां पर क्या देए ? पाथ देंगे पाथ देंगे पाथ देने के बाद फाइल ओपन हो जाएगे अब जो फाइल ओपन होती है वही एक्टिवेट होती है उसमें जो कुछ करना है तो आसानी से अब कर सकते हो अगर फाइल का नाम पता है तो आप लिखेंगे workbooks और यहां पे book12 जो भी है x list x dot close or equal to 2 कि अधिक कि हासर समझ गए अब बाइब को अब को अब लेकिन माल लेज़ फाइल पता नहीं अब अब यह उपन किया उसी पर काम कर रहा हूं करेंगे आपे कि कैई यह यह कुछ अब क्लोज करते से मिंडू करना को यह यह कि जैसे कोई भी फाइल को बिना सेफ की हुए क्लोज करते थे अब कुछना एट यूथ है क्पषर है हैं क्षव दो सकतर्व है आपका फाइल क्लें करें करना नहीं कि लिए और में फाइल करना के लिए हम बात करते हैं एक फाइल से दूसरे फाइल पर जाने के लिए तो यहां लिखेंगे वर्क वर्क वोक्स अब यहां पर अपना फाइल नें कि मुझे बूक वन डॉट एक्सलेस एक्स या भूक टेशलेस डॉट एक्टिवेट यहां पर सिक्वेंस भी देल जबते कि वर्क वो तो यहां जो नीचे फाइलक पस् Ze जाना है यहां पर निचे फाइल कोंचे जना सबस्क्राइगे जड़ किन रिखस्तवर्फेंस जो चुहां करेंक लिखेंगे अगर कोई फाईल हमको खोलना है या यह करना है तो इसको workbook लिए इसका workbook के सरेढ़ हो उसमें हम अधिवर्क है ठीक है ठीक है सर्ट ठीक है सर्ट तो हम active work.protect PR protect और protect में हम पास्ट रोगें active work में protect तेख क्या protect फूंस दा प्रोटेक्शन किया यह डेवलपर यहां पर review tab के अंदर जाके प्रोटेक्ट प्रोटेक्ट अब इसमें हो गया बारात बात आती है कि हम ओपनिंग पास्ट पर डालना चाहिए तो यहां भी एक्टिव वर्कु बूक्स डॉक्स डॉक्स नहीं होता है पास्ट पर यहां पर यहां पर अंदर जाएगा इंफो में जाएगा प्रोटेक्ट बॉक्स अंदर बित पास्ट और यहां पर पास्ट डाले जिससे आपकी फाइल की ओपनिंग पास्ट लग जाएगा अब यहां पर कुश्चन आता है कि हमने इससे पहले किसी भी लाइन में इक्वल का यूज नहीं किया बट इसमें इक्वल का यूज क्यों किया देखिए हमने बताया कि पहला आपको object होता है यह आपका member होता है तो member जो होता है basically दो तरह के होते है method and property जब space मारते हैं तो नीचे expression आ रहा है वो method कहलाता है और properties में नहीं आता है तो properties में नहीं आया तो आपको एक pull करना होता या दूसरा पाशान आम का तरीका है जब आप कुछ लिखते हैं तो जो बीन करर का B size ना वाली इसको बोले जाता है सब्सक्राइब है तो इसमें कुछ मेंबर डिटेल डाला है तो आप डालेंगे स्पेस अब मेंबर पोपर्टीज है जैसे आप यहां देख पा रहे हैं एक्टिव वर्गों इसने क्या इसने में जो इन्फर मेशन है इसको लिया दिया नहीं है ठीक है राइट सर ओके राइट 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 अब जैसे नहीं होता है आपने यह फाइल नेम चाहिए तो मैं एफन इक्वाल टू या एफ इक्वाल टू एक्टी वार्ट वुक दॉट फाइल नेम तो नेम होता हमां चैक्वार्कू.नेम पालनेम नेम अब फूल नेम होता है तो पाथ और नेम दोनो देता है स्टी यह वार दो टॉट फुल्णे तो इन्फोमेशन डेन लिए पास लिए फुल ने लिए यह चीज इन्फोमेशन देती हैं निफोमेशन कहां से भोता है वेरेवल पे अब मुझे जहां ancient फाइल नेंपे जरूर परेगी तो वहां पे हम क्या करेंगे इस है इंट इंट डाल दोगे एफ डाल दोगे यहस ठीक है का कि इंट उड़ समझे तो संदल का अज चकत इस नमझ में आगे आपको आपको आप क्या किजी किजी इसकी प्रैक्ट सारे कोड इस कोड को मैं वार्ट सब्सक्राइब कर देता हूं अब आपके पोर्ट को एक एक लाइन पर यूज करना है किसमें एक एक लाइन पर फूर्ट किजी मुझे बीचे करेंगे और शीट्स के बाद हम बात करेंगे रेंज उसी तरह से आगे बढ़ेंगे ठीक है करेंगे बात करेंगे बात करेंगे बात करेंगे दीक है